हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 10th और ट्वेल्थ क्लास में हमेशा पूछा जाता है। तो वो क्वेश्चन है आपका, देखिए पुनरुद्भवन से आप क्या समझते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर का ही आपका क्वेश्चन पूछता है 10th और ट्वेल्थ क्लास में। तो आप बच्चों इसे समझिएगा, रटना मत, ठीक है बच्चों। तो चलिए हमारी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पुनरुद्भवन, किसी जंतु में किसी भी भाग को काटकर, क्या कहा है, किसी जंतु में किसी भी भाग को काटकर, यानी कि मान लीजिए कोई जंतु है, ठीक है, जंतु है जैसे कि प्लेनेरिया, यहाँ पे मैं आपको चित्र के थ्रू भी समझाती हूँ। देखिए प्लेनेरिया में पुनर्जनन, ठीक है, तो प्लेनेरिया है, ये एक जंतु है, ठीक है, इसके किसी भी भाग को हमने काट दिया, ठीक है, किसी भी भाग को हमने काट दिया। सामान्यतः नए जंतु की उत्पत्ति का होना, इसमें क्या है, एक नया जंतु की उत्पत्ति हुई। देखिए इसको तीन पार्ट में हमने काट दिया, इससे देखिए एक नया जंतु ये बना, फिर बीच वाले से एक नया जंतु ये बना, और फिर यहाँ से नीचे के धड़ से एक नया जंतु ये बना, ठीक है। होना पुनरुद्भवन कहलाता है। इससे क्या है, इसके किसी भी हिस्से को हमने काट दिया, उससे क्या है, एक नई उत्पत्ति हुई, एक नए जंतु की उत्पत्ति हुई, उसी को क्या कहते हैं, पुनरुद्भवन कहते हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है, हाइड्रा और प्लेनेरिया। तो मैंने हाइड्रा का नहीं, आपको प्लेनेरिया का एग्जाम्पल दिखाया, आपको समझ में आया इतना। अगर आप दूसरे शब्दों में लिखना चाहे तो ये भी आप लिख सकते हैं, जैसे कि कुछ जीवों में, ठीक है ना, कुछ जीवों में यदि शरीर अनेक टुकड़ों में, यदि शरीर को क्या है अनेक, यानी कि बहुत सारे टुकड़ों में विभक्त कर दिया जाए, यानी कि काट दिया जाए, ठीक है, विभक्त हो जाए तो प्रत्येक भाग वृद्धि करके, ये क्या है, प्रत्येक भाग, ये देखिए इस भाग ने ये वृद्धि करी, फिर एक नया जंतु बना, बीच वाले भाग ने भी नई उत्पत्ति करी, देखिए एक और नया जंतु बना, और ऊपर वाले सर वाले भाग ने भी एक नई उत्पत्ति करके एक नया जंतु बनाया, ठीक है। वृद्धि करके एक जीव में विकसित हो जाता है, यानी एक जीव में ये विकसित हो गए, अलग अलग तीन जीव बने, ठीक है बच्चों, जो संतति उत-, उत्पत्ति में सक्षम होते हैं। इन्होंने क्या करा, संतति उत्पत्ति में सक्षम है, ठीक है, तो इसी को क्या कहा जाता है, पुनरुद्भवन कहा जाता है। यह क्या है, अलैंगिक जनन की एक विधि है, ठीक है, ये क्या है, एक अलैंगिक जनन की विधि है जिसे पुनरुद्भवन कहा जाता है। अगर आपको ये वाला लिखना है तो आप ये लिख लीजिए, नहीं तो आप सिंपल सा ये लिख सकते हैं, किसी जंतु के किसी भी भाग को काट कर उसमें एक नए जंतु की उत्पत्ति हुई, उसी को हम पुनरुद्भवन कहते हैं। सबसे सिंपल ये बता दिया। दूसरी वाली क्या है? कुछ जीवों में यदि शरीर अनेक टुकड़ों में विभक्त हो जाता है तो प्रत्येक भाग यानी प्रत्येक टुकड़ा वृद्धि करके एक जीव में विकसित हो जाता है, जो संतति उत्पत्ति में सक्षम होते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रा, यह भी अलैंगिक जनन का एक विधि है, इसे ही हम पुनरुद्भवन कहते हैं। समझ में आया? ये देखिए मेरे पास बोर्ड का पेपर है ये, ठीक है बच्चों, बोर्ड के पेपर में से ही मैंने ये दो नंबर का क्वेश्चन आपको बताया है, तो आप इसको रेडी जरूर कर लीजिएगा, आपके पेपर में ये आएगा। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ऐसे आने वाली वीडियोस के लिए। Thank you. अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।